Hello everyone, welcome to my channel code story with Mike. तो आज हम अपने मैथ्स के प्लेलिस्ट का वीडियो नंबर 14 करने जा रहे हैं, ठीक है। Leetcode नंबर 342 ईजी मार्क्ड है बट काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और मैं आपको काफ़ी चीज़ें आज सिखाऊंगा। तीन अप्रोचेस से बनाएंगे, उससे कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा, हर चीज़ प्रूफ के साथ समझेंगे। क्वेश्चन का नाम है Power of Four, ठीक है, और Two Sigma नाम की न्यूयॉर्क बेस्ड कंपनी है, उसने पूछा है इस क्वेश्चन को। देखते हैं क्वेश्चन क्या है। बहुत सिंपल है यार, आपको एक इंटीजर एन दे रखा है, आपको बस इतना चेक करना है कि वो Power of Four है कि नहीं। अगर है तो ट्रू, नहीं है तो फॉल्स रिटर्न कर दो, ठीक है। जैसे 16 is the Power of Four, four into four होता है 16, ठीक है, यानी मतलब 4 का पावर 2 हो गया। 5 is not a Power of Four, 1 is a Power of Four, right, क्योंकि 4 का पावर 0 इज़ 1 होता है, ठीक है। 0 क्या Power of Four है? नहीं, 0 Power of Four है ही नहीं, क्योंकि 4 का पावर कितना भी करोगे तुम 0 नहीं पहुंचा पाओगे, ठीक है। तो सबसे पहला अप्रोच देखते हैं। कोई I think इसमें कोई intuition वाली बात है नहीं, ठीक है, बट हम हर चीज़ को प्रूफ से समझेंगे। जैसे अप्रोच 1 तो बहुत सिंपल है। फॉर एग्जांपल मेरा एन है 64, एन 64 है, ठीक है। तो अब ऑब्वियस सी बात है एन 64 है, अगर ये Power of Four होगा तो 4 का पावर एक्स के बराबर होना चाहिए, मतलब 4 को मल्टीप्लाई करोगे 4 into four into four times three times 4 को मल्टीप्लाई करोगे तो 64 आ जाएगा। तो हमें करना क्या है, बस 4 से डिवाइड करते करते चेक करते रहना है कि 64 से डिविजिबल हो, सॉरी कि 64 जो है वो 4 से डिविजिबल है कि नहीं। मतलब 64 क्या 4 से डिविजिबल है? यस, अगर है तो ठीक है, 64 को 4 से डिवाइड कर दो तो एक 4 से डिविजिबल हो गया, वो बचा 16। क्या ये 4 से डिविजिबल है? यस, तो एक और 4 से डिविजिबल हो गया, 4 से डिवाइड कर दो, 4 बचा, 4 डिविजिबल बाई 4 है, यस, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। तो फिर से 4 से डिवाइड कर दो, इस 4 से भी डिवाइड हो गया, बचा क्या 1। क्या 1 4 से डिविजिबल है? नहीं, तो रुक जाएंगे, चेक कर लेंगे कि अगर हम 1 तक पहुंच गए, मतलब सारे के सारे देखो डिविजिबल थे 4 से, 4 से, 4 से, 3 4 से डिविजिबल था, लास्ट में 1 ही बचेगा मेरा, है ना। मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ कि जब तक जो नंबर है modulo 4 is equal to is equal to 0 आता है, देख रहे हो, तब तक n is equal to n by four करते रहो, ठीक है। और जैसे ही वाइल लूप खत्म हुआ, देख रहे हो, अगर आप 1 पर आ गए, मतलब अगर n is equal to equal to 1 पर आ गए, ठीक है, मतलब वो पक्का Power of Four रहा होगा, तो रिटर्न ट्रू कर देंगे, ठीक है। और अगर नहीं आया होगा तो रिटर्न फॉल्स कर देंगे, मतलब वो Power of Four नहीं रहा होगा। एक और एग्जांपल देख लो, मान लेते हैं हमारा n जो है वो 12 होता है अगर, ठीक है, तो देखते हैं क्या 12 मेरा डिविजिबल बाई 4 है?
यस, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होता है, ठीक है। तो बारह को फोर से डिवाइड कर दिया, बचा तीन। बारह को फोर से डिवाइड कर दिया, बचा तीन। क्या ये डिविजिबल बाई फोर है? Is equal to equal to zero? No, है ना। तो मेरा वाइल लूप ब्रेक कर जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और जैसे ही मैं बाहर निकलूँगा मैं देख लूँगा कि एन अगर वन बन चुका है तो देखो एन वन नहीं, एन अभी थ्री पर ही अटक गया क्योंकि फोर से डिविजिबल नहीं था वो, है ना। तो मेरा आंसर फॉल्स रिटर्न हो जाएगा, एज सिंपल एज दैट। तो ये मेरा पहला अप्रोच था। अब आते हैं अपने दूसरे अप्रोच पर। जो दूसरा अप्रोच है वो बहुत ही सिंपल है, मैथमेटिकल अप्रोच है और उसको प्रूफ से भी समझेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट बस फॉर्मूला लिख दिया। अप्रोच टू मेरा क्या है, मैथमेटिकल, ठीक है। तो पहला अप्रोच आपको समझ में आ रहा होगा कितना टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगा। अब ध्यान दो, ये वाला जो वाइल लूप है कितनी बार चलेगा, देखो ना एन को बार बार फोर से डिवाइड करते चल रहे हैं, तो log of n to the base four होगा इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, बार बार फोर से डिवाइड करते चल रहे हैं, ओके। आ, ये हो गया टाइम कॉम्प्लेक्सिटी पहले अप्रोच का, ठीक है। अब आते हैं अप्रोच टू पे, मैथ्स पे। तो मैथ्स बहुत सिंपल है इसके पीछे अगर देखा जाए तो। आपको नंबर कुछ दे रखा है, आपको पता करना है कि क्या ये Power of Four है। कोई भी नंबर अगर Power of Four होता तो फोर का पावर वो कुछ होता और वो एन के बराबर हो जाता, ऐसे ही होता ना अगर वो Power of Four होता तो, ठीक है। अगर मान लेते हैं आपको एक्स निकालना है तो एक्स कैसे निकालोगे, दोनों तरफ लॉग लगा दो, log of n to the base four आएगा, ठीक है। अगर एक्स को यहाँ पर रिजॉल्व करना है तो दोनों तरफ लॉग लगा के आप इसमें कन्वर्ट कर सकते हो, x is equal to log of n to the base four. तो इसको ऐसे भी निकाल सकते हो, log of n to the base e divided by log of four to the base e. इसको आप इसमें कन्वर्ट कर सकते हो, आपने पढ़ा होगा स्कूल या कॉलेजेस में, ठीक है। तो अब ये जो x आया है, ठीक है, अगर सही में n जो है फोर का पावर है तो अगर मैं फोर का पावर x करूँगा तो वो एग्जैक्टली n के बराबर आ जाना चाहिए, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, n का वैल्यू ले लेता हूँ सिक्सटी फोर, ओके। तो अब मैं x निकालने की कोशिश करता हूँ, x is equal to क्या होगा, log of sixty four divided by log of four. ये अप्रॉक्सीमेटली होगा four point one five eight eight divided by one point three, जो कि अप्रॉक्सीमेटली थ्री के बराबर आएगा, ठीक है। तो अब मैं चेक कर लूँगा क्या फोर का पावर x मेरा सिक्सटी फोर दे रहा है, मुझे यही चेक करना है ना, दे रहा है क्या, देखते हैं। फोर का पावर थ्री है ना, that is equal to sixty four. अगर ऐसा आ गया इक्वल तो आंसर मेरा ट्रू होगा, नहीं आया तो आंसर फॉल्स होगा, ठीक है। तो ये तो मैंने डिविजिबल ले लिया था, मैं दूसरा एग्जांपल लेता हूँ जो डिविजिबल नहीं है। ऐसे मान के चलते हैं n is equal to thirteen, नहीं n is equal to twelve लेकर चलते हैं।
इसका होगा लॉग ऑफ एन यानी कि बारह divided by log of four. तो इसका वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली अगर आप देखोगे तो वन आएगा इंटीजर में, जब कोड करोगे और आउटपुट करोगे ना तो वन आएगा। तो देख लेते हैं कि क्या फोर का पावर एक्स वो बराबर है बारह के, फोर का पावर एक्स की वैल्यू वन है, no it is not equal to बारह, दैट इज़ आई हमारा आंसर फॉल्स होगा और ये जो है Power of Four नहीं है, ठीक है। तो सेकेंड अप्रोच भी बहुत सिंपल है, ठीक है। हमें सिंपली क्या करना है, एक्स ही तो निकालना है ना, तो हम ऐसे निकाल लेंगे int x is equal to log of n divided by log of four. जो भी वैल्यू आया हम बस ये चेक कर लेंगे क्या Power of Four का पावर एक्स ना, फोर कॉमा एक्स, अगर वो बराबर निकला एन के तो रिटर्न ट्रू कर देंगे, एल्स रिटर्न फॉल्स कर देंगे। As simple as that. Approach two भी मैथमेटिकल है काफ़ी, है ना। और ये देखा जाए तो अगर आप ध्यान दो ना इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगा, आप देखो यहाँ पर हम लॉग निकाल रहे हैं, ठीक है, तो log of n time complexity यहाँ पर हो गया। और देखो यहाँ पर पावर ऑफ एक्स निकाल रहे हैं, sorry power of four to the power, sorry four to the power x निकाल रहे हैं ना, तो ये log of x time complexity निकलेगा, ठीक है, इतना में निकलेगा। तो दोनों को ऐड, दोनों का एडिशन होगा total time complexity, log of n plus log of x जो भी मेरा आया है। यहाँ तक क्लियर है। अब हम आते हैं अपने थर्ड अप्रोच पर, जो कि काफ़ी अच्छा लगा मुझे, लेकिन एक चीज़ ध्यान देना, थर्ड अप्रोच जो मैं आपको बता रहा हूँ उसको मैं अच्छे से प्रूफ भी करूँगा, तो प्रूफ पर ज़रूर ध्यान देना। काफ़ी सिंपल सा प्रूफ है बट आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। अप्रोच थ्री में हम थोड़ा सा मैथ्स यूज़ करेंगे और थोड़ा सा बिट मैजिक यूज़ करेंगे, ठीक है। तो चलो अप्रोच थ्री स्टार्ट करते हैं। तो देखो अप्रोच थ्री में सबसे पहला पॉइंट यही है कि कोई भी नंबर अगर Power of Four है तो वो पावर ऑफ टू भी होगा ना, क्योंकि देखो फोर का पावर मान लेते हैं एक्स है, कोई नंबर है फोर का पावर एक्स, इसको आप ऐसे भी तो लिख सकते हो ना, टू का पावर टू का पावर एक्स, है ना, तभी तो देखो टू का पावर टू क्या हो जाएगा, फोर, फोर का पावर एक्स हो जाएगा। तो ऑब्वियस बात है आपको क्लियर कट दिख रहा है, ये देखो टू का पावर भी है ये नंबर, इसको ऐसे लिख सकते हो ना, टू का पावर टू एक्स भी तो लिख सकते हो, ठीक है। तो हमें ये चीज़ ध्यान रखना कि कोई भी नंबर अगर Power of Four है तो वो पावर ऑफ टू भी होना चाहिए। और ये पता करने के लिए कि कोई भी नंबर पावर ऑफ टू है वो कैसे करते थे, बिट मैनिपुलेशन में आपको याद होगा, simply n and n minus one कर दो, अगर वो ज़ीरो के बराबर है तो पक्का पावर ऑफ टू रहा होगा। देख लो, मान लेते हैं एन मेरा आठ है, ठीक है, अगर मेरा एन आठ है, ठीक है, तो इसका बाइनरी रिप्रेजेंटेशन क्या होगा, वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। इसका आठ माइनस वन जब करोगे ना, आठ माइनस वन करोगे तो सेवन आएगा, राइट। तो देखो इसका बाइनरी रिप्रेजेंटेशन होता है ज़ीरो वन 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 होता है। तो जनरली हमेशा क्या होता है ना कि जो पावर ऑफ टू होता है उसमें एक ही बिट सेट होता है, और उसके में जस्ट माइनस वन करोगे तो उस बिट के अलावा बाकी देखो सेट हो जाते हैं और वो बिट अनसेट हो जाता है, है ना। देखो वही हुआ, ठीक है। इसका एंड लोगे तो ऑब्वियस है, देखो जीरो जीरो जीरो, ये भी जीरो, तो जीरो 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 आ जाएगा। इसका मतलब पक्का एन जो है पावर ऑफ टू रहा था, है ना, उसमें सिर्फ एक ही बिट सेट था जो कि जीरो हो गया एन माइनस वन से एंड होने पे, ठीक है। तो n and n minus one is equal to equal to zero है तो वो पावर ऑफ टू है। तो पावर ऑफ टू आप ऐसे भी चेक कर सकते हो, ये ओ ऑफ एन में निकल जाएगा, ठीक है। अब आते हैं देखो दूसरे पॉइंट पर कि एवरी एन जो कि Power of Four है वो कुछ प्रॉपर्टी फॉलो करता है, वो देखते हैं वो प्रॉपर्टी क्या है। मान लेते हैं सिक्सटी फोर दिया आपने, चलो मान लेते हैं फोर दिया आपने, ये Power of Four है, ठीक है। इसमें माइनस वन कर दो, देखो थ्री आता है। और कोई दूसरा Power of Four दो, फोर फोर दा सिक्सटीन हो गया, माइनस वन करो देखो पंद्रह आएगा, ठीक है। फोर फोर दा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर सिक्सटी फोर दे दो, माइनस वन, देखो क्या आया, सिक्सटी थ्री आया, एंड सो ऑन। अगर आप नोटिस करोगे ना तो फोर का पावर एन माइनस वन हमेशा थ्री से डिविजिबल होगा। ये थ्री से डिविजिबल है, ये थ्री से डिविजिबल है, ये भी थ्री से डिविजिबल है। यानी कि मैं क्या बोल रहा हूँ कि, कि अगर कोई नंबर फोर का पावर है ना तो वो ये प्रॉपर्टी फॉलो करना ही करना चाहिए। दैट इज़ जो भी नंबर दे रखा है उसमें माइनस वन कर दोगे ना और मॉड्यूलो थ्री लोगे तो पक्का वो ज़ीरो आना चाहिए, तभी तब वो पावर का फोर होना चाहिए, हो जाएगा, ठीक है। जैसे मान लेते हैं ये फोर था, मॉड्यूलो थ्री किया तो देखो वो ज़ीरो के वो, वो ये जैसे फोर है ना, माइनस वन किया तो देखो यहाँ पर थ्री आ गया, थ्री डिविजिबल है थ्री से। ये जो नंबर है ये भी देखो फोर का पावर है, माइनस वन किया तो वो देखो वो भी डिविजिबल है थ्री से, ठीक है, एंड सो ऑन। तो इसका मतलब मैं यही कहना चाह रहा हूँ ना कि जो भी मेरा नंबर है वो पक्का किसी फोर का पावर होगा, तो फोर का पावर एक्स होगा वो, ठीक है, है ना। उसमें माइनस वन करने पर मैं बोल रहा हूँ कि ये डिविजिबल है थ्री से, है ना। आपको मैंने यहाँ करके तो दिखा दिया, बट मैथमेटिकली भी अभी प्रूफ करेंगे कि ऐसा सही है, ठीक है, वो देख लेते हैं अभी। अब देखो इसको हम प्रूफ करेंगे कि कोई भी फोर का पावर एक्स एक नंबर है मान लेते हैं, जो फोर का पावर है उसमें माइनस वन करेंगे तो डिविजिबल बाई थ्री होना चाहिए। तो प्रूफ जो है ना हम इंडक्शन से करेंगे, ठीक है। इंडक्शन आपने मैथ्स में पढ़ा होगा, इसमें हम लोग क्या करते थे, मान के चलते थे चलते थे कि let for a value k this statement is true, that is four k, four का power k minus one modulo three is equal to is equal to zero है। मान के चलते हैं कि ऐसा ट्रू है। अब याद करो इसके बाद क्या बोलते थे, ये तो हमने अज्यूम कर लिया है। इसके बाद बोलते थे देखते हैं कि के प्लस वन के लिए क्या होगा, है ना। इंडक्शन में ऐसे ही करते थे, तो इसको रिप्लेस कर देते हैं फोर का पावर के माइनस वन में के को रिप्लेस कर देते हैं के प्लस वन से, तो क्या हो जाएगा, फोर का पावर के प्लस वन माइनस वन हो गया। अब देखते हैं इसका क्या सीन है। इसको आप ऐसे लिख सकते हो, फोर का पावर के इंटू फोर, ठीक है, माइनस ऑफ वन। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो इसको आप ऐसे भी तो लिख सकते हो। तो अब देखो ध्यान दो, हमने यहाँ पर अज्यूम किया था ना, ये अज्यूम में हमने क्या किया था कि फोर का पावर के minus one modulo three equal to zero है, तो मैं इसको ऐसे बोल सकता हूँ कि फोर का पावर के माइनस वन पक्का समथिंग ऑफ मल्टीपल होगा थ्री का, थ्री एक्स मान के चल लेते हैं, तभी तो वो थ्री से डिविजिबल था। तो फोर के माइनस वन को थ्री एक्स के बराबर मान लेते हैं और यहाँ पर फिल कर देते हैं उसको, ठीक है। तो यहाँ पर रिप्लेस कर देते हैं। देखो फोर के को आप लिख सकते हो थ्री एक्स प्लस वन, यहाँ पर लिख देते हैं थ्री एक्स प्लस वन, और ये मल्टीप्लाइड बाई फोर है तो मल्टीप्लाइड बाई फोर, और बाहर ये माइनस वन था। अब इसको देखो सॉल्व करो, थ्री इंटू फोर यानी कि twelve x plus four minus one है, ठीक है। इसको सॉल्व करो, twelve x plus four minus one, twelve x plus three, इससे थ्री देखो तो कॉमन आ जा रहा है, थ्री कॉमन ले लो, फोर एक्स प्लस वन हो गया। अब यानी कि इसका मतलब क्या भाई, थ्री से डिविजिबल है। तो हमने प्रूफ क्या कर दिया कि अगर के के लिए, अ, फोर, फोर का पावर के minus one divisible by three है, तो देखो के प्लस वन के लिए भी वो वैलिड हो गया है ना, four k plus one minus one देखो डिविजिबल बाई थ्री निकला हमारा। तो हमने इंडक्शन से प्रूव कर दिया है कि भाई कोई भी नंबर जो फोर का पावर है, ठीक है, अगर उसमें माइनस वन करेंगे, ठीक है, तो वो हमेशा डिविजिबल बाई थ्री ज़ीरो होना, अ, ज़ीरो होगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो चलो जल्दी से थर्ड वाले अप्रोच को भी कर लेते हैं। इसमें दो ही चीज़ चेक करना है कि वो पावर ऑफ टू होना चाहिए और फोर का पावर के minus one must be divisible by three, ठीक है। तो चलो जल्दी से कोड करते हैं और फिनिश करते हैं। तो देखो सबसे पहला अप्रोच तो बहुत सिंपल था। सबसे पहले तो ये चेक कर दो कि एन अगर ज़ीरो है ना तब रिटर्न फॉल्स कर दो पहले ही। उसके बाद मैंने आपको क्या बोला था कि जब तक n modulo four is equal to is equal to zero होता है उसको एन से डिवाइड करते रहो एन बाई फोर से, ठीक है। और लास्ट में बस क्या चेक कर लो कि अगर n is equal to is equal to one आ गया तो रिटर्न ट्रू कर देना है, नहीं तो रिटर्न फॉल्स कर देना है, ठीक है। सबमिट करके देखते हैं, उसके बाद तुरंत अप्रोच टू से बना लेंगे इसको, फिर अप्रोच थ्री से भी बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पर एन परसेंटाइल फोर ई का स्पेलिंग गलत है, वाइल का spelling. Let's see if are able to pass all the test cases. Indeed yes, देखो we have pass all the test cases. अब जल्दी से इसको अप्रोच टू पे आते हैं। अप्रोच टू भी बहुत सिंपल था। मैंने आपको क्या बोला था कि सबसे पहले तो ये देख लो कि अगर एन जो है हमारा less than equal to zero है, ठीक है, तो रिटर्न ज़ीरो कर दो। हाँ, less than equal to zero करना। कंस्ट्रेंट पे मैंने देखा कि हाँ लेस देन ज़ीरो भी नंबर्स आ सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद देखते हैं, मैंने क्या बोला था कि इंट, सबसे पहले तो ए निकाल लो, और वो कैसे निकालते थे, ए नहीं एक्स बोला था मैंने, जो भी वेरिएबल रख लो आप, log of n to the base e divided by log of four to the base e, ठीक है। और बस सिंपल सा चेक कर लो कि अगर पावर ऑफ एन किया आपने, sorry power of x four का पावर अगर एक्स किया आपने तो अगर वो एन के बराबर आ गया तो रिटर्न ट्रू कर दो, अगर ऐसा नहीं आता है तो रिटर्न फॉल्स कर दो, है ना। फोर का पावर एक्स अगर एन आता है तभी रिटर्न ट्रू करो, वरना फॉल्स रिटर्न कर दो। लेट्स सी, हाँ देखो ये भी पास हो गया है। अब आते हैं अपने, अब देखो थर्ड अप्रोच से बनाते हैं। थर्ड अप्रोच में सिंपल था, मैंने आपको क्या बोला था कि वो नंबर पावर ऑफ टू भी होना चाहिए, यानी कि n and n minus one जो है वो ज़ीरो के बराबर होना चाहिए, and and n minus one जो है उसका मॉड्यूलो थ्री करने पर भी ज़ीरो आना चाहिए, ठीक है। सिंपली ट्रू रिटर्न कर देंगे इस केस में, और अगर ऐसा नहीं है तो रिटर्न फॉल्स कर देंगे। सबमिट करके देखते हैं, होपफुली सारे test cases अभी भी पास हो जाने चाहिए। इंडीड येस। अगर आपको कोई भी डाउट होता है raise in the comment section, I try to help you out. See you guys in the next video. Thank you.